नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करूंगा शिक्षक एक अधिगमकर्ता के रूप में, teacher as a learner. Teacher as a learner, शिक्षक एक अधिगमकर्ता की की भूमिका में, यानी एक टीचर किस प्रकार से लर्नर की भूमिका निभाता है। टीचर एज ए लर्नर, शिक्षक एक अधिगमकर्ता की भूमिका में। दोस्तों, शिक्षक की अधिगमकर्ता के रूप में भूमिका को समझने के लिए सबसे पहले हमें जानना जरूरी है शिक्षक क्या है और अधिगमकर्ता क्या है, यानी एक टीचर किसे कहते हैं और एक लर्नर किसे कहते हैं। तो आइए इस पर हम विस्तार से चर्चा करते हैं। एक शिक्षक शिक्षक का कार्य होता है जो भी उसने सीखा है उसे दूसरों को सीखना। इससे क्या पता लगता है कि शिक्षक के पास में कंटेंट, यानी जिस सब्जेक्ट को वो पढ़ा रहा है उसकी पर्याप्त नॉलेज है, पहले से ही ऑलरेडी उसके पास में क्या है, नॉलेज पर्याप्त है। अब वो क्या करता है, जो उसके पास में जो नॉलेज होती है उस नॉलेज को वो दूसरों को डिलीवर करता है। लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं शिक्षक की एक लर्नर के रूप में, एज ए लर्नर उसका रोल क्या है शिक्षक का। तो उसके लिए हमें जानना होगा पहले अधिगमकर्ता यानी लर्नर वो किस तरह से काम करता है, उसकी वर्किंग स्टाइल क्या होती है। एक लर्नर जो होता है उसके अंदर मेन जो गुण होता है वो होता है ऑब्जर्वर का। वो हर चीज़ को बारीकी से ऑब्जर्व करता है, अपने चारों ओर के वातावरण को वो देखता है कि उसे क्या चाहिए, उसे कौन सी चीज़ कहाँ से मिल रही है। दोस्तों, हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि जो ह्यूमन का बेसिक नेचर है, यानी इंसान का जो बेसिक नेचर है वो अधिगमकर्ता का है, सीखने वाले का। यानी सबसे पहले हमें हमारे अंदर एक जिज्ञासा होती है प्रत्येक चीज़ को जान लेने की, यानी बचपन से लेकर और मृत्यु तक हम इस दुनिया की ऐसी चीज़ें जो अज्ञात हैं उन्हें अपने ज्ञान के क्षेत्र में लाने की कोशिश करते रहते हैं। यानी कि ह्यूमन का जो बेसिक नेचर है वो है लर्नर। एक लर्नर के रूप में, एक अधिगमकर्ता के रूप में इंसान का बेसिक नेचर होता है। जब वो कुछ सीखता जाता है तो वो उसे दूसरों को, यानी कि जिस जिस व्यक्ति को अभी तक उसका ज्ञान नहीं हुआ है, उस तक उस ज्ञान को संप्रेषित करने या पहुंचाने की कोशिश करता है, तब वो शिक्षक की भूमिका होता है, भूमिका में होता है। यानी कि पहले किसी ज्ञान को सीखना और सीखे हुए ज्ञान को किसी दूसरे तक पहुंचाना एक शिक्षक की भूमिका में होता है। तो यहाँ पर दोनों का अर्थ जान लेना, स्पष्ट कर लेना उचित होगा कि शिक्षक जो होता है वो पहले किसी चीज को ग्रहण करता है और जब उसको अच्छी तरह से उस चीज की नॉलेज हो जाती है तो उसके बाद में वो उस चीज को दूसरों को, जिस व्यक्ति को उसकी जानकारी नहीं है, उसको पहुंचाता है। अब अपन बात करते हैं शिक्षक की अधिगमकर्ता यानी टीचर की एक लर्नर के रूप में क्या भूमिका है। तो शिक्षक को कंटेंट से रिलेटेड तो कुछ सीखना ही नहीं है, वो तो वो पहले से जानता है। यानी कि जैसे एग्जाम्पल के लिए कोई मैथ का टीचर है तो उसको मैथ से रिलेटेड जो भी उसका टॉपिक है उसकी पहले से नॉलेज होगी। कोई अकाउंट्स का टीचर है तो उसको अकाउंट से रिलेटेड जो भी उसका कंटेंट है उसकी पहले से नॉलेज। अब उसे सीखना क्या है, एज ए लर्नर वो क्या करेगा, एक लर्नर का जो गुण होता है ऑब्जर्वेशन और सीखना। वो सीखेगा क्या कि उसे बेहतर अपनी जो टीचिंग है उसको और बेहतर कैसे करे। तो वो एज ए लर्नर ऑब्जर्व करेगा अपनी टीचिंग मेथड्स को, अपने वर्किंग स्टाइल को, अपने एनवायरनमेंट को, अपने स्टूडेंट्स को, यानी उस स्टूडेंट्स की से अपेक्षा क्या है, समाज, समाज से मतलब जो एक क्लासरूम होता है वो ही शिक्षा के लिए समाज होता है। एक समा, कक्षा को मिनी समाज कहते हैं, एक समाज का छोटा रूप। यानी इस कक्षा में बैठे हुए विभिन्न लोग, विभिन्न प्रकार के बच्चे जिनका आर्थिक सामाजिक बैकग्राउंड अलग अलग है, बौद्धिक स्तर अलग अलग है, बुद्धि लब्धि अलग अलग है, उसके अनुसार उनके भावों को पढ़े। शिक्षा में पाठ्यक्रम के अंतर्गत बाल मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान इसलिए ही टीचर को उसकी ट्रेनिंग के दौरान बताए जाते हैं जिससे वो बालकों के भावों को समझ सके और उसके अकॉर्डिंग अपनी टीचिंग मेथड्स में, अपनी टीचिंग स्टाइल में परिवर्तन कर सके। तो शिक्षक का काम है कि वो ऑब्जर्व करे हर चीज को जो उसकी शिक्षण प्रक्रिया के दौरान घट रही है, उसके अनुसार अपनी जो शिक्षण प्रक्रिया है उसको बेहतर से बेहतर करता चला जाए। एक ऑब्जर्वर के रूप में अलग अलग पॉइंट्स पर चर्चा की जा सकती है कि शिक्षक अनुशासन किस प्रकार से बनाए रखेगा, खुद अनुशासित रहेगा, एक अनुशासन का उदाहरण पेश करेगा बच्चों के सामने, क्योंकि उसको चाहिए कि क्लास अनुशासित रहे, तो वो खुद भी अनुशासन में रहेगा, एक उदाहरण इस तरह का पेश करेगा। वो सीखेगा बच्चों से कि किस तरह का माहौल, बच्चों से सीखने का मतलब क्या कि बच्चे हैं, बच्चों की प्रकृति कैसी है, बच्चे चंचल स्वभाव के हैं, शांत स्वभाव के हैं, कौन से बच्चे को किस मेथड से समझ में आ जाता है, किसको नहीं आता है। यानी कुल मिलाकर के अपने चारों ओर का जो वातावरण है, कक्षा कक्ष का जो वातावरण है, उसमें घट रही प्रत्येक घटना से उसको सीखते हुए रहे।
सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, बीच में वीडियो डिस्कनेक्ट हो गया था नेटवर्क प्रॉब्लम के कारण। तो हम बात कर रहे थे कि एज ए लर्नर टीचर का काम है अपनी नॉलेज को, नॉलेज से यहाँ पर मतलब है टीचिंग स्किल्स को, पढ़ाने की जो योग्यता है उसको अपडेट करते रहना। यहाँ पर कंटेंट को अपडेट करने से मतलब नहीं है एज ए लर्नर, यहाँ पर अपनी टीचिंग स्किल्स को, टीचिंग एबिलिटी को अपडेट करना। एज ए लर्नर वो अपने स्टूडेंट से, खुद से ही, खुद के व्यवहार को ही ऑब्जर्व करके वो ये ऑब्जर्व करे कि अगर मैं स्टूडेंट की जगह हूँ तो और मुझे यही सारी चीज़ें पढ़ाई जाएं, इसी तरीके से पढ़ाई जाएं, तो क्या ये उचित है, इसमें और क्या सुधार की गुंजाइश है। तो इस प्रकार से वो ऑब्जर्वेशन करके, यानी कि वो अपनी चीज़ों का मूल्यांकन करके, अपने द्वारा पढ़ाई गई चीज़ें, अपने द्वारा पढ़ाया गया कंटेंट, उसका मूल्यांकन करके उसमें डिस्कनेक्शन के लिए खेद है। तो जो हम बात कर रहे थे, टीचर एक लर्नर के रूप में अपने आप को इस तरह से तैयार करता है कि वो सारी चीज़ें सीखते हुए अपनी टीचिंग स्किल्स में बढ़ोतरी कर सके, यानी एक अच्छी टीचिंग स्किल अपने आप में डेवलप कर सके। तो एज ए लर्नर टीचर को सीखना होता है किस तरह से अपनी टीचिंग स्किल्स को इम्प्रूव किया जाए। आज के लिए इतना ही। आशा करता हूं कि आपको टीचर।